सो हे गाइस कैसे लोग? Welcome back to our YouTube channel Mohan parrot information. आप सभी का स्वागत है आपके और हमारे इस YouTube channel Mohan parrot information में। गाइस आज की वीडियो का टॉपिक बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है और हमारी हर वीडियो इन्फॉर्मेशन से भरी होती है। गाइस इस वीडियो का टॉपिक है five points for new beginners. Guys new beginners के लिए ये वीडियो है और अगर जो भाई अपने आप को समझते हैं, यानी कि जिन भाइयों को पता है कि बर्ड्स रखने के लिए क्या क्या चाहिए, जो बर्ड्स के एक्सपर्ट हैं मेनली, वो वीडियो को इसे स्किप कर सकते हैं, क्योंकि मैं ये वीडियो न्यू बिगनर्स भाइयों के लिए बना रहा हूँ। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ, लेकिन वीडियो की तरफ जाने से पहले जिस जो भाई ने भी कमेंट नहीं करा हो पहले जाके कमेंट करके आओ और चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। चलते वीडियो की तरफ। तो गाइज़ वीडियो का पहला पॉइंट है। सो गाइज़ पहला पॉइंट सुनने से पहले आप ये जान ले कि हमें बर्ड्स घर पे लाने से पहले क्या क्या प्रिवेंशन करने हैं और बर्ड्स क्या देख के लेने हैं, उसमें मेल फीमेल का डिफरेंस क्या होता है, उनकी एज कितनी होनी चाहिए अगर हम ब्रीडिंग पर्पस रख रहे हैं, और प्राइवेसी देनी है, केज का क्या साइज़ होना चाहिए और फूड। बेसिकली हमने इस वीडियो में इन इन टॉपिक के ऊपर बात करनी। तो चलते हैं अपने फर्स्ट पॉइंट की तरफ, जो कि है मेल और फीमेल का डिफरेंस। सो गाइज जिन्होंने भी बड़ा कारोबार करना है बर्ड्स का, यानी कि बजीज पैरट के अंदर जो बजीज पैरट के शौकीन हैं और उनसे फ़ायदा भी चाहते हैं, तो आप क्या करें, आपको एक कॉलोनी बना लेनी है जिसके अंदर आपके 50 पेयर आराम से आ जाएं बर्ड्स के। आपको क्या करना है, फिफ पचास पेयर लेके आने हैं पट्ठों के और वो कॉलोनी के अंदर ला के छोड़ देने हैं। कॉलोनी आपको बुला बना लेनी है और कॉलोनी के अंदर ला के आपको बर्ड्स छोड़ देने हैं और जब तक वो अपने आप बड़े होंगे, जब तक सीज़न आएगा तब तक वो बड़े हो जाएंगे और ब्रीडिंग के काबिल। और गाइस जब हमारे बर्ड्स ब्रीडिंग करेंगे, आप एक पेयर से चार बच्चे एवरेज लगा सकते हैं, यानी कि फोर इंटू फिफ्टी, दो सौ चिक्स हमारे पास एक बार में आ रहे हैं। अगर हम तीन सौ का भी सेल कर रहे हैं, तीन सौ भी छोड़ो, अगर ढाई सौ भी अगर हमारा एक पेयर चिक्स जा रहा है तो हमारे पास पचास हज़ार रुपये पर मंथ आ रहा है। अगर उसके अंदर से हम दाना और उनकी दवाइयों का खर्चा निकाल दें तो हमारे पास लगभग चालीस हज़ार रुपये पर मंथ अर्निंग हो रही है। सो गाइस बातों बातों में कहाँ पहुँच गया अर्निंग वगैरह पे, तो चलते हैं पहले पॉइंट में, हाउ टू आइडेंटिफाई मेल और फीमेल। सो गाइस जो मेल होगा उसकी नोज़ ब्लू होएगी या पर्पल होगी, यानी डार्क पिंक होगी, उसके नोज़ के ऊपर कोई भी वाइट स्पॉट वगैरह वाइट वगैरह नहीं होगा, जैसे कि आप सामने देख पा रहे हैं ये मेल है। और जो फीमेल होगी उसकी नोज़ पूरी वाइट होगी या फुल ब्राउन होएगी, और जो चिक होएगी यानी कि सेमी अडल्ट, जो अडल्ट नहीं होगी तो वो होगी, उसकी नोज़ के ऊपर वाइट स्पॉट भी होंगे, यानी कि जो नोज़ का जो छेद है उसका, उसके अगल बगल वाइटनेस होगी। तो चलते हैं अपने सेकंड पॉइंट की तरफ।
गाइस सेकंड पॉइंट में ये आता है कि हमारे जब हम बर्ड्स लेने जाते हैं, एक पेयर दो पेयर जितने भी, हमारे को कोई बर्ड्स बीमार ना दे दें, हम पेट स्टोर से लेने जाएँ चाहे किसी भी सेटअप से लेने जाएँ। सो गाइस इनके अंदर बेसिकली चार बीमारियाँ होती हैं, लूज मोशन, आँख की आँख की प्रॉब्लम और नोज़ यानी कि ज़ुकाम और सिक बुखार। सो गाइस इसे आइडेंटिफाई करना बहुत ईजी है। जो जिस बर्ड्स को भी आप देखेंगे उसकी जो वेंट होगी यानी कि पूप करने की जगह होगी, वहाँ पे अगर गीला या फिर हरा हरा है तो समझ जाए वो बर्ड्स लूज मोशन का शिकार है। और जिस बर्ड्स की आँख की प्रॉब्लम होगी, आप उसकी आँख के पास देखना, आँख से पानी गिरेगा और आँख के आसपास के पंख भी हटे होंगे, यानी समझ जाना वो आँख का शिकार है। और गाइस जो जिसको नज़ला वगैरह होगा यानी ज़ुकाम वगैरह होगा, आप देखना उसके बर्ड्स, उस बर्ड्स की नोज़ से पानी, उस बर्ड की नोज़ से पानी गिरेगा कंटिन्यूसली। और गाइस जो बर्ड बीमार होगा वो एकदम बैठा होगा, फूला हुआ होगा, यानी कि अपने पंख फुला के रखेगा। और अगर आप उस बर्ड्स को पकड़ोगे, उसके पंख के नीचे हाथ लगाओगे, देखना वो गरम गरम होगा, यानी वो बीमार है। तो आपको ऐसे बर्ड्स नहीं लेने हैं। सो गाइस थर्ड पॉइंट पे आते हैं। थर्ड पॉइंट हमारा केज। अगर हमारे पास एक पेयर है तो हमें डेढ़ बाय डेढ़ बाय डेढ़ का केज लेना है। अगर हमारे पास दो पेयर हैं तो दो बाय डेढ़ बाय डेढ़ का केज लेना है। जितने भी हमारे, अगर हम बर्ड्स की एक एक पेयर की क्वांटिटी बढ़ाएं तो आधा आधा फूड हमें केज में भी बढ़ाना है। लंबाई नहीं, हाइट भी और विड्थ भी बढ़ाते जानी है। तो खैर ये तो था हमारा थर्ड पॉइंट। और फोर्थ पॉइंट पे आते हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मेन है। गाइस बजीज पैरट का जो फूड होता है वो मेनली एक ही सीड खाते हैं, कंगनी दाना, वो भी पेट स्टोर वगैरह पे। गाइस पेट स्टोर पे जो होते हैं वो इन्हें अच्छी डाइट नहीं देते हैं। आपको क्या करना है, अगर आप बर्ड्स ले रहे हो तो हेल्दी बर्ड्स लेने हैं, उन्हें कंगनी दाने के साथ साथ मिक्स सीड भी प्रोवाइड करना है विंटर के अंदर। गर्मियों के अंदर हमें सिर्फ और सिर्फ कंगनी दाना देना है। कंगनी दाना के अलावा और मैं बताता हूँ क्या देना है। सॉफ्ट फूड देना है जिसके अंदर पालक, धनिया, मेथी और सीजनल फ्रूट्स और सीजनल वेजिटेबल्स होती हैं। और सॉफ्ट फूड के ऊपर भी मैंने एक वीडियो बना रखी है, जिसने नहीं देखी, जिसको देखनी है और जल्दी जाओ, कमेंट सेक्शन में पिन है उसका लिंक, जल्दी जाके आप वहाँ देख सकते हो। तो फिफ्थ पॉइंट आता है, अब फिफ्थ पॉइंट की तरफ चलते हैं। सो गाइस फिफ्थ पॉइंट के अंदर आता है प्राइवेसी। अगर हम अपने बर्ड्स को प्राइवेसी ही नहीं देंगे तो हमारे बर्ड्स बिल्कुल भी ब्रीड नहीं करेंगे। आप जितनी मर्जी तगड़ी डाइट दे लो, जो मर्जी सॉफ्ट फूड दे लो, जो मर्जी ब्रीडिंग फार्मूला दे लो, हमारे बर्ड्स ब्रीड नहीं करेंगे। अगर हमारे बर्ड्स को प्राइवेसी नहीं मिलेगी तो हमारे बर्ड्स ब्रीड नहीं करेंगे। प्राइवेसी मेनली ऐसे है, हमें जब भी अपने बर्ड्स को लाना है तो उन्हें डिस्टर्ब नहीं करना है, उन्हें एक ही जगह रख देना है, उनका केज इधर उधर नहीं करना है कि शाम को घर के अंदर रख लिया, सुबह बालकनी के अंदर, दोपहर में घर में, शाम को बाहर, ऐसे नहीं करना है।
और केज को ऐसी जगह रखना है जहाँ बच्चे लोग कम जाते हैं और बच्चे हमारे बर्ड्स को भी तंग ना करें। और जहाँ पे कोई जानवर वगैरह ना आता हो, ना छिपकली, ना बिल्ली, ना चूहा। हमारे बर्ड्स सेफ़ महसूस करेंगे तो ब्रीड करेंगे। सर्दियों के अंदर ब्रीड करते हैं गाइस। ब्रीडिंग के ऊपर भी मैंने बहुत ज़्यादा वीडियोस बना रखी हैं, आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं। सो गाइस ये थी आज की हमारी वीडियो, आपको कैसी लगी ज़रूर बताना। चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लो, कमेंट करो प्यारा सा। Thanks for watching. मिलते हैं आपसे किसी और न्यू किसी और न्यू वीडियो टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, अपने बर्ड्स का भी। Thanks for watching, bye bye.